क्या आपको भी दोस्तों live stream करना है एक ही साथ आपके YouTube पे और Facebook पे भी, वो भी OBS के थ्रू? तो दोस्तों आज का सेशन आपके लिए है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम श्रेयस बाठिया है और आप देख रहे हो Banthiya's Training and Consultancy. और आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से OBS में फ्रीली Facebook पे और YouTube पे साथ में ही लाइव करना है। तो चलिए फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने मेरा OBS open कर लिया है और अब इसमें किस तरीके से हमने सेटिंग्स करनी है ये देखते हैं। तो यहाँ पर चलना है नीचे सेटिंग्स में। तो सेटिंग्स के टैब पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको देखिए स्ट्रीम वाला एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, तो इस पर आपने क्लिक कर देना है। अब कौन सी सर्विस पे आपने स्ट्रीम करना है ये वो पूछ रहा है। तो यहाँ पर अगर आपको Facebook करना है तो आपको Facebook सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसा अब मैंने सेलेक्ट ऑल कर लिया तो यहाँ पर देखिए Facebook live यहाँ पर ऑप्शन नज़र आ रहा है, तो Facebook live पे मैंने क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर सर्वर में डिफ़ॉल्ट ही रखेंगे, मगर स्ट्रीम की हमें यहाँ पर डालनी पड़ेगी। अब स्ट्रीम की किस तरीके से यहाँ पर सेलेक्ट करनी है ये हम देख लेते हैं। तो चलिए चलते हैं हम हमारे ब्राउज़र पे। तो देखिए दोस्तों, मेरे ब्राउज़र पे मैंने मेरा Facebook का पेज ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्रिएट में यहाँ पर नीचे लाइव करके एक बटन दिया हुआ है, इस पे आपने क्लिक कर देना है। और इमीडिएटली देखिए दोस्तों, यहाँ पर स्ट्रीम की आपको नज़र आ रही होगी। अब मैंने यहाँ पर इसे हाइड कर रखा है सिक्योरिटी रीजंस के लिए। तो चलिए मैं इसे कर देता हूँ कॉपी। अब देखिए ये यहाँ पर कॉपी हो गया है। अब मैंने मेरे OBS में चलना है और यहाँ पर देखिए स्ट्रीम की के जगह पर मैंने ये पूरा का पूरा एज इट इज पेस्ट कर देना है। ये हो गया आपका पूरा का पूरा Facebook के लिए किस तरीके से सेटिंग होनी है ये। यहाँ पर देखिए दोस्तों कि आपको live stream की सेटिंग्स रिकमेंडेशन में नीचे आ रही है, इसे आप इग्नोर भी कर सकते हो, बट जनरली इग्नोर करने में कोई पॉइंट नहीं बनता। तो अब इसे ओके कर लेना है या अप्लाई कर देना है। तो चलिए मैं इसे कर देता हूँ अप्लाई। अब यहाँ पर YouTube पे किस तरीके से हमने ऐड करना है, तो यहाँ पर आपने जाना है आउटपुट में, और आउटपुट में आपने मोड को चेंज कर लेना है एडवांस्ड में। एडवांस्ड में चेंज करने के बाद, आउटपुट मोड को एडवांस्ड में चेंज करने के बाद रिकॉर्डिंग वाले टैब पे जाना है। अब रिकॉर्डिंग में देखिए यहाँ पर टाइप स्टैंडर्ड दिया हुआ है और दूसरा है कस्टम आउटपुट। तो कस्टम आउटपुट आपने सेलेक्ट कर लेना है। अब कस्टम आउटपुट सेलेक्ट करने के बाद F F M peg output type में यहाँ पर देखिए दो दिया हुआ है आउटपुट टू फाइल। अब जनरली जब हम रिकॉर्डिंग करते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग, तब आउटपुट टू फाइल ही करते हैं, बट यहाँ पर हमें आउटपुट टू यूआरएल करना है। तो आउटपुट टू यूआरएल यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर ये फाइल पाथ आपको पूछ रहा है। अब ये फाइल पाथ कौन सी डालनी है ये भी हम देखते हैं। तो चलिए YouTube पर हम लोग एक बार चले जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं मेरे YouTube स्टूडियो में आ चुका हूँ। अब यहाँ पर आपको ऊपर क्रिएट टैब नजर आ रही होगी। क्रिएट टैब में गो लाइव पर आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर वेलकम टू New YouTube live control room पर आप चले जाते हो और यहाँ पर आपने राइट नाउ पे, मान लीजिए अगर राइट नाउ ही करना है तो यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। बिल्ट इन वेबकैम आपको यूज़ करना है कि स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर, तो स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर मैंने यूज़ करना है तो स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर पे मैंने गो कर दिया। अब यहाँ पर देखिए स्ट्रीम यूआरएल ये बता रहा है, तो देखिए ये पूरा का पूरा आपको इस तरीके का यूआरएल वो नज़र आ रहा है, तो इसे कर लेना है कॉपी। अब देखिए मैंने कॉपी कर लिया, सक्सेसफुली कॉपी टू क्लिपबोर्ड। अब चलना है वापस से OBS में और ये देखिए मैंने यूआरएल पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पर जो स्ट्रीमिंग की होती है ये कहाँ पर ऐड होगी, तो स्ट्रीमिंग की के लिए दोस्तों इसी यूआरएल के आगे आपने एक देखिए इस तरीके से वापस से एक डैश लगा लेनी है आपने, तो वो जैसा ही स्लैश आपने लगा ली है वैसा ही अब आगे स्ट्रीमिंग की को आपको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब चलिए मैं वही करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर स्ट्रीमिंग की नज़र आ रही है, इसे मैंने कॉपी कर लेना है। देखिए कॉपी हो गई। अब यहाँ पर जा करके मैंने इसे पेस्ट कर लेना है। अब दोस्तों जानबूझ करके मैंने हाइड कर रखा है सिक्योरिटी रीजंस के लिए। अब यहाँ पर इसे भी कर देना है अप्लाई और इसे कर देना है ओके। अब दोस्तों जैसा ही आप स्टार्ट स्ट्रीमिंग करोगे वैसा ही आपके Facebook पे ये स्ट्रीम होना स्टार्ट हो जाएगा और जैसा ही स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे आप क्लिक करोगे वैसा ही YouTube पे भी ये स्ट्रीम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एक ही साथ YouTube पर और Facebook पर लाइव सेट कर सकते हो। अब ये दोस्तों हो गया पूरा प्रोसीजरल सेटअप पार्ट। इसमें कुछ चीजें आपने ध्यान रखनी है दोस्तों कि जब आप YouTube पे लाइव करते हो और Facebook पे लाइव करते हो एक ही साथ, तब आपका सिस्टम एनकोडर के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा लोड आता है और दूसरा आपके इंटरनेट पे भी काफ़ी ज़्यादा लोड आता है। तो इसके लिए आप अगर चाहते हो कि आपके सिस्टम से और आपके इंटरनेट पे दोनों भी live stream सही से हो और क्वालिटी भी अच्छी हो, तो उसके लिए आपको आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से आपकी सेटिंग्स चेक करनी पड़ेगी कि आप फुल एच डी स्ट्रीम तो करना चाहते हो बट आपका सिस्टम फुल एच डी को सपोर्ट नहीं देता हो, तो उसको किस तरीके से आप चेंज कर पाओगे, बिट रेट को किस तरीके से आपने चेंज कर लेना है। मान लीजिए 6000 का बिट रेट अगर आपको ज़्यादा होता है तो 4000 का बिट रेट भी आप कर सकते हो। मगर एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि कोई भी सेटिंग्स आप जैसा ज़्यादा या कम करते हो वैसा ही आपकी स्ट्रीमिंग क्वालिटी में भी आपको रिजोल्यूशन में फ़र्क नज़र आएगा। तो इसके लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान ये रखनी है कि जैसा ही आप live stream करना चाहो वैसा ही आपने ये ध्यान रखना है कि आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से और इंटरनेट कनेक्शन के हिसाब से, मतलब ही अपलोड स्पीड के हिसाब से आपने आपके live stream की सेटिंग्स करनी है। लाइव स्ट्रीम्स के सेटिंग्स के लिए अगर आपको वीडियो चाहिए दोस्तों तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर, तो मैं उसके ऊपर एक special best live stream settings के ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको आज का सेशन बहुत काम आने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो दैट इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करें। Thank you.